हलो फ्रेंद्स आज के इस वीडियो में मापको यह बताने जारओ हूं कर्णै कैसे आप अपने लावबलेश to Android मॉइल फोर्ण में आप तो कलरोड करेक्शन सेटिंग में अपने कशन कर सकते हैं extra settings ओपन कर लीजे setting पेज में आपको नीचे में जा ना है ङा पчески पर ह्याइक भीन झांसी Lesson के तीक सामने आपको प्रीक्शन को आपको सब्सक्राइब किने प्लूर कलरर में तो है या आपकी से अनि हो जएग अनी ऑजिक है अब इस setting जो ना color correction की enable होने के बाद इस setting कैसे काम करती है यह मैं आपको बता देता हूं देखिए आपकी जो mobile phone में जितने भी colors होते हैं उनके color ना fade हो जाते हैं मैं आपको बता देता हूं देखिए जो आपके mobile phone का जो normal color होगा ना app icon का color किसी भी app के अंदर अगर आप देखे हो जाते हैं मतलब हलके हो जाते हैं जो नोका normal color होता है तो इस setting को enable करने से setting कुछ इस तरीकी से काम करती है आपके mobile phone में अब मैं आपको यह भी बता देता हूं कि कैसे आपना इस setting को यानि कि color correction setting को अपने mobile phone में shortcut तरीकी से आप कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए आपको करन बार में setting का name डाल देना है color correction ठीक है जो setting का name है यहापर आपको पूर डाल देना है इस तरीकी से तो आपको जो है ना नीचे की side option शो हो जाएगा color correction का इससे select करना है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly color correction के इस page में लेकर आ जाएगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का